Reality shows की दुनिया में बिग बॉस एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां न सिर्फ बॉलीवुड की बड़ी बड़ी हस्तियों के लाइफ के बहुत ही बड़े बड़े सीक्रेट खोले जाते हैं, बल्कि कई तरह की बिचिंग और गॉसिपिंग भी होती है और salman khan की होस्टिंग इस शो को एक अलग ही टच देती है। ऐसे में salman khan ने बीते दिनों अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया फिफ्टी सेवेंथ और कई दिलचस्प खुलासे किए अपनी लाइफ से जुड़े हुए, जिसमें सबसे बढ़िया खुलासा जो था वो था उनके पिता की सैलरी वाला। किस्सा कुछ ऐसा है कि salman khan ने अपने पिता की पूरे महीने की सैलरी जला दी थी। ऐसा सल्लू ने क्यों किया था और ये किस्सा कब का है, आइए जानते हैं। एक्चुअली salman khan ने खुद बताया इस टीवी शो में कि वो छह साल के थे तब उनके पापा इंदौर से मुंबई आए थे। तब घर चलाने के लिए बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता था और दिवाली के दिन उनसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई। एक्चुअली दोपहर को कुछ ऐसा हुआ कि वो कुछ बाल्टी में जला रहे थे, यानी आतिशबाजी कोई सामान रखा होगा, वहां पर वो आग लगाने की कोशिश कर रहे थे। वहां वो कुछ ऐसा ढूंढ रहे थे कि पेपर वगैरह मिल जाए, लेकिन उनको कुछ मिला नहीं। ऐसे में देखा उन्होंने कि पापा की टेबल पर कुछ पेपर रखे हुए हैं। उनको लगा ये पेपर ऐसे ही होंगे। उन्होंने वो पेपर लिए, बाल्टी में डाले और लगा दी आग। बाद में जाकर मालूम पड़ा कि उस पेपर में एक एनवेलप भी है जहां पर उनके पिता ने पूरे महीने की सैलरी करीब साढ़े सात सौ रुपए डाल रखे हैं, जो कि इस पूरे महीने की खपत के लिए बहुत ही जरूरी सौदे थे। लेकिन salman khan की नासमझी या कहीं बच्चे की गलतफहमी की वजह से वो पूरे के पूरी सैलरी जलकर खाक हो गई और salman khan के परिवार में एक तरह का क्राइसिस छा गया। Because उस जमाने में कुछ ऐसा नहीं था कि और भी तरह की इनकम्स हो। महीने की सैलरी एक बार आती थी, पूरा घर उसी से अपना खर्चा पानी चलाता था। salman khan की इस हरकत से उनकी मदर बहुत नाराज हुई, because एक लेडी ऐसी होती है इसको पूरा परिवार चलाना पड़ता है। तो सलमा बहुत नाराज हुई, उन्होंने salman khan को डांटा भी। लेकिन मजे की बात है उनके पापा ने इस पूरी घटना पर किसी भी तरह का एंग्री रिएक्शन नहीं दिया। उल्टा उन्होंने अपनी वाइफ को समझाया कि इसमें salman khan की गलती नहीं है, because Salman Khan को ये नहीं पता था कि इसमें बहुत सारे पैसे हैं। salman khan ने तो पेपर समझ के जलाया। salman khan ने अपने पिता की उस दरियादिली को आज भी याद करते हैं और कहते हैं कि हाँ, उस महीने उनको बहुत मुश्किल पड़ा था, because सारे पैसे खत्म हो गए थे, दिवाली का त्यौहार था और ऐसे टाइम पर पड़ोसियों ने, आसपास के रिश्तेदारों ने थोड़ा बहुत पैसे देकर मदद की ताकि पूरे महीने का खर्चा चल सके। आज की तरह नहीं था मामला कि उनके पास करोड़पति हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन तब उनको जो चैरिटी मिली थी, शायद उसी चैरिटी का सबब है कि salman khan आज अपनी बीइंग ह्यूमन के थ्रू खुलकर चैरिटी करते हैं। अपने बर्थडे में उन्होंने खुद के अपने बीइंग ह्यूमन शोरूम्स में कई तरह के डिस्काउंट्स जारी किए हैं। इसके अलावा अपने बीइंग ह्यूमन के थ्रू वो आसपास के लोगों का इलाज भी करवाते हैं, कई तरह की अपनी फाइनेंशियल सपोर्ट करते हैं और इस बात को लेकर श्योर रहते हैं कि जो गलती उन्होंने बचपन में की वो घर में कोई और ना करे, प्लस सबका रोजी रोटी चलता रहे, इसके लिए वो अपनी जेब से पैसे देने को भी तैयार रहते हैं। तो salman khan की लाइफ का इंसिडेंट बिग बॉस के शो में चार चांद लगा रहा है और उनके फैंस को भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड कर रहा है। तो आपको salman khan का ये मासूमियत भरा किस्सा कैसा लगा, प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइएगा। उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा।
So friend, ऐसी एक्साइटिंग, ऑसम और एंटरटेनिंग कंटेंट के लिए please hit the subscription and bell icon button of Movie Fox and don't forget to like, comment and share our videos.